आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत Video Solution पाओ Download Now Question में में दे रखा है Number of Integral Solution of the Equation 3x plus 3y plus z is equal to 30 where x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 and z greater than equal to 0 is ठीके, तो हमें Number of Integral Solution बताना है इस Equation का दोको इस Equation को में लिख सकता हूँ 3 common लेके x plus y ठीके, x plus y और यहाँ पे plus z is equal to 30 लिखा हुआ है, जहाँ पे हमेरा क्या होना चाहिए x greater than equal to 0, y greater than equal to 0 and z greater than equal to 0, यह condition होना चाहिए अब हमें एक concept पता है, ठीके concept क्या होता है, कि एगर x1 plus x2 plus x3 ओके, अब टू xr तक ठीके, इसकी value अगर n के equal है, तो इसमें जो Number of then the number of the number of, ठीके non negative integral solution integral solution, ठीके of the equation of the equation का formula क्या होता है, यानि कि अगर मेरे को इस equation का Number of non negative integral solution find out करना है, तो इसका formula होता है, वो हमारा क्या होता है, तो n plus r minus 1, c r minus 1 ऐसा कुछ होता है, ओके, अब देखो, यहाँ पे अपन, इसका अपन सबसे पहले value analyze करते हैं, देखो अगर यह 3 से multiply है, 3 x plus y, okay, plus z is equal to 30 वरना है, तो अगर यह 3 से multiply है x plus y, और उस में से अपन 30 को अगर minus कर रहे हैं, ठीके, यानि कि basically मैं बोल रहा हूँ z का value, तो z का value हमारा क्या हो जाएगा यहाँ से, तो 30 minus 3 times x plus y, ऐसा कुछ हो जाएगा, अब देखो 30 में से अपन 3 का multiple अगर minus करें, तो मेरे को result क्या मिलेगा, 3 का multiple ही मिलेगा, multiple, यहीं मिलेगा, 3 का multiple होगा, वहीं हमें मिलेगा z का value, okay, तो मतलब z जो हो सकता है हमारा, एक integer है, positive integer अगर है, तो z हमारा क्या क्या हो सकता है, 3 का multiple, okay, तो अगर मैं case बनाता हूँ, first case, जब z हमारा, मान लो 3 हो गया, अगर z का value 3 है, तो उस समय, तो अगर मैं z का value यहाँ पे 3 रख दू, तो यह मेरा जाएगा, 3 times x plus y is equal to यहाँ पे 27, यानि कि x plus y हमारा क्या बन जाएगा, 9 के अब इस equation के non-negative integral solution अपन बता सकते हैं, क्या हो जाएगा, तो n के जगा पे 9 है, r के जगा पे हमारा 2 term है, तो 2 minus 1 c, 2 minus 1, that is, यहाँ पे 10 c1 हो जाएगा, ठीक है, यह 10 c1 बन गया, तो 10 c1 का value क्या होता है, हमारा 10 के equal होता है, यह हमें पता है, ठीक है, अपन जानते हैं, कि n c, r को मैं कैसे solve करूँगा, तो n का factorial divided by r का factorial into n minus r के factorial से, similarly 10 c1 को मैं solve करता हूँ, तो 10 का factorial, 10 minus 1, that is, 9 का factorial हो, 1 का factorial, अब 10 के factorial को मैं expand करूँगा, 9 के factorial तक, तो यह expand होके मेरा क्या देदेगा, 10 into, ठीक है, 9 का factorial, अब यह इससे cancel, तो 10 upon 1 का factorial, that is 10, ठीक है, यह आ गया, अब देखो, second case अपन लेते हैं, जब z का value मेरा 6 होगा, 3 का ही multiple होगा, तो z का value अगर 6 हो गया, तो यहां से x plus y is equal to 8 आ जाएगा, ओके, तो इसकी जो non-integral solution होगे, ठीक है, यहां पर अपन देख सकते हैं, non, sorry, non-negative positive integral जो solution होगे, वो क्या हो जाएँगे हमारे, तो 8 plus 2 minus 1, c 2 minus 1, that is, यह value आ जाएगा मेरा, 8 plus 2, 10 minus 1, that is 9c1, यहनी कि 9, ओके, अब अपन 3 देखते हैं, तो 3rd हमारा क्या जाएगा, जब z का value मैं यहां पर 9 लूँगा, ठीक है, यहनी कि 3 का multiple, तो अगर मैं 9 लूँगा, तो उसमें x plus y का value क्या जाएगा, अगर मैं इसके जगा पर 9 रखूँ, ठीक है, तो यह 21, यहनी कि x plus y मेरा 7 मन जाएगा, ठीक है, तो यह 7, तो उसमें हमारा value क्या जाएगा, non-negative integral solution, तो 7 plus 2 minus 1, c2 minus 1, that is 9 minus 1, that is 8c1, that is 8, ओके, ऐसे ही, similarly अगर मैं यहां पर z का value, अगर मैं ऐसे ही करते ही, z का value, ठीक है, अगर मैंने 30 एजूम कर लिया, तो जब मैं 30 एजूम करूंगा, तो यह देखो, यह हमारा क्या जाएगा, 30, ठीक है, 30 minus 30, ठीक है, तो यानि कि x plus y का value 0 मिल जाएगा, उसमें, तो उसमें मैं लिखूंगा, x plus y is equal to 0, ठीक है, यह हमारा extreme case होगा, और इसके जो number of solution होगे, वो क्या होगे, तो 0 plus 2 minus 1, ठीक है, और c2 minus 1, that is 1 c1, ठीक है, और 1 c1 का value तो 1 होगा, यह हमें पता है, यानि कि इसके number of solution 1 होगे, तो total number of solution कितने आगे, देखो total number of solution हमारे कितने आगे, first में हमारा 9 आ रहा, ठीक है, second में 8 आ रहा, और ऐसे करते करते हैं 1 तक, ठीक है, तो यहाँ से अपन लिख सकते हैं कि number of total solution, total solutions, ठीक है, total solutions is equal to 9 plus 8 plus 7, अब 2 कहां तक, तो 1 तक, ठीक है, तो यह हमारा first n natural number का sum लिखा हुआ है, जो कि क्या होता है, n into n plus 1 divided by 2, तो यहाँ से अपन इसका solution क्या लिख सकते हैं, 9 into 10 divided by 2, तो यहाँ से हमें क्या मिल जाएगा, यह 2, 5, 10, तो 5 into 9, that is 45, तो total number of solution हमारे कितने आ आ गया है, 45, ठीक है, तो इस question का जो answer है, वो हमारा क्या है, 45, 45 is our correct answer, thank you. .